नमस्कार मैं हूँ अंकोर और आप देख रहे हैं सत हिंदी का नियोज बुलिटिल एक नज़र अब तक के सुख्यों पर राजस्तान के चुरू में पियम मोदी ने कहा कि मुझे पता चला कि कॉंग्रेस ने एक एडवाजरी जारिक की है और अपनी सबी इकायों को आयोध्या में राम मंदिर के मुद्दे पर चुप रहे हैं के लिए कि लिए कहा है उन्हें लगने लगा है कि अगर राम का नाम लि जिक्र किया था और आरज़ेडी कॉंग्रेस पर हमला बोला था लेकिन फिर भी चुनाव आयोग शांत रहा बिहार में जमुई जवनसभा को संबोधित करते हुए पियम मोदी ने राम मंदिर का जिक्र किया ये मोदी ने कहा कि राम मंदिर हमारी सरकार के दोनान बनाया गय आता है जबकि कॉंग्रेस आरज़ेडी ने इसके निर्मा को रोकने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दे आज भी ये लोग राम मंदिर का अप्पान करते हैं जिसके बाद लोग कह रहे हैं कि उचना आयोग हबन कर रहा है मौडल कोड ऑफ कंडक्ट का बिहार के पूर ब परिवारबाद के बारे में कुछ ना भूले तेजस्री ने प्रधाम्त्री मोडी के जमूई में होने वाली सभा के एक दिन पहले ये सवाल किया था कि क्या वहां एंडिये के उमीद्वार के परिवारबाद के बारे में बात करेंगे क्योंकि वहां की सीट समझो होते के तह लेकिन परिवारबाद पर कुछ बेह से बचते रहां नामात्री बुहारों कि प्रधामृती मोधी की सवा के दिनी तेजसरी यादब और राज़त ने एक लिष्ट जारी की जिसमें editing 64 उम्मीद्वारों की परिवारबाद की चर्चा थी तेजस्री ने लिखा कि प्रधामदी मोधी बिहार में प्रथम चरण की चार सीटों को प्रचार करने आएंगे और इन चारों सीटों पर विशुद सौ फिसीदी परिवारबादी उमिद्वार हैं उनके अनुसार इनमें से दो कथित छेत्रियों इवं मल्शवादी नेताओं से भरी पड़ी बीजेपी के हैं बिहार के महा गटबंदन में मुकेश सहनी के नेतोत्तु वाली पार्टी वियाएपी शामिल हो गए राजद नेता तजस्री आदब के साथ प्रेस कॉंफरेंस में मुकेश सहनी ने इस जानकार दी वियाएपी को बिहार की तीन सीटें गोपाल गंज धंजारपुर और मोतिहारी दी गई है पूर्व बीजेपी विधायक अनिल कुमार शर्मा भी कॉंग्रेस में शामिल हो गए इसके अरावा तेलंगाना में भी बीजेपी को जटका लगा है पूर्व विधायक और भाजपा नेता कुना श्री शैलम गौड कॉंग्रेस पार्टी में शामिल हो गए जेडिये सनेता एसडी कुमार स्वामी ने कहा है कि वो लोकसबा चुनामों में वो एंडिये की बहतरी संभावनाओं के इमानदारी से काम कर रहे हैं इसके साथ उन्होंने कहा कि संसद्य चुनामों के बाद भाजपा के साथ गटबंदन जारी रहेगा या नहीं जारी रहेगा यह इस बात पर नर्वर करेगा कि उनकी पार्टी और उसके नेताओं के साथ कैसा वैवार किया जाता है उन्होंने इसके साथ ये भी बता दिया कि मौका मिलने पर वो क्रिश्य मंत्री बनना चाहते हैं राश्ट्य जांच एजन्सी यानि आइनाईये ने बैंगलूरू में रामेश्वरम कैफे बंब स्पोर्ट मामले में शिब मोगगा के तीरत हली में बीजेपी सिटी उनिट के एक नेता से पूश्टाच की है ये घटना करम तब सामने आया है जब एनाईये ने करीब दस दिन पहले रामेश्वरम कैफे बंब स्पोर्ट मामले में कई घरों और दुकानों पर छापेवानी की थी और दस्तावेज जब्त किये थी माना जारा है कि भाजपा नेता से पूश्टाच एक मोबाइल की दुकान के दो यूर्टों के साथ उनके संबंदों से चुड़ी हुई है जिन से पहले आयनाईये ने पूश्टाच की थी इस खबर को ट्वीट कर पबन खेडा और जाराम नमेश ने कहा है क्या खबर यह हमें जगजोर देती है जाराम नमेश ने कहा है कि इस संसनी खेज घटना करम पर राश्ट्य मीडिया चुप क्यों है मद्दश में गटबंदन को बड़ा जटका लगा है यहां के खजराओ सीट से समाजवादी पार्टी की प्रत्याशी मीरा यादब का नामांकर निरस्ट कर दिया गया है अब खजराओ में सिर्फ बीजेपी प्रत्याशी वीडी शर्मा ही अकेले रह गये हैं सीट समझहुद्दे के तैट कॉंग्रेस ने खजराओ सीट समाजवादी पार्टी को दीची नामांकन निरस्ट होने के बाद अखले शयादब ने कहा है कि खजराहू सीट से इंडिया घटमदन की सबापरत्याशी मीरा यादब का नामांकन निरस्ट करना सरयाम लुक्तंतर की हत्या है कहा जा रहा है कि हर्ष्टाक्षर नहीं थे तो फिर देखने वाले अधिकारी ने फॉर्म लिया ही कियों ये सब बहाने हैं और हार्चुकी भाजपा की हताशा है जो नियायले के कैमरे के सामने छल कर सकते हैं वो फॉर्म मिलने के बाद पीट पीछे क्या-क्या साजिश रचते होंगे उन्होंने कहा इस घटना की भी नयक जाचो किसी का परचन रर्ष्ट करना लोगतांत्रिक अपराध है सुप्रीम कोर्ट ने यूपी बोर्फ मदर्षा एजुकेशन एक्ट 2004 की गहर समयधानिक बताकर रद करने वाले 22 मार्च के इलावाद हाई कोर्ट के फैसलों पर रोख लगा दी है इसका अर्थ ये हुआ कि फिलहाल यूपी में मदर्षा अपना संचालन जारी रख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि लावाद हाई कोर्ट का ये फैसला सही नहीं हो सकता कि मदर्षा बोर्ट की स्तापना सेगलोरिजम के सद्धान का उलंगन है हाई कोड के 22 मार्च के फैसले के बाद ये कयास लगाए जा रहे थे कि मदरसा को बंग करना पड़ेगा हाना कि सुप्रीम कोड ने कहा कि प्रत्यम दृष्ट्रया हाई कोड का ये नतीजा निकालना घलत था इस मामले के सुनवाई सुप्रिम कोर्ट के चीफ जस्टेस डीवाई चंदचूट कर रहे थे जिसके बाद लोगों के टूट सीजाई चंदचूट की तारीफ करते हुए आने लगे हैं अब शेक गोईल नाम के टूटर यूजर कहते हैं सीजाई चंदचूट की तरह इनको कोई रोश्ट नहीं कर पाता आरजेडी के खाते में गई पूनिया सीट पर पप्पू यादब ने निर्दलिये नामंकन भरतिया है हाना कि कॉंग्रेस पार्टी उनसे नाम वापस लिनी की मांग कर रही है कॉंग्रेस की इस मांग और आरजेडी के दबाव के बीच उनका एक वीडियो जारी हुआ है इस वीडियो में भाबक हुए पपू यादब लोगों के सामने भाशन देते हुए रोहने लगते हैं उन्होंने आरजेडी नेता लालु यादब के बारे में कहा कि पिछले 14 दिन से मुझे अफमानित किया जा रहा है मेरी पार्टी खत्म की गई इतनी नफरत क्यों है मुझसे कौन सी तुष्पनी थी मुझसे क्या किया था मैंने मैंने कहा था लालु को हम आपके बेटे को सीम बनाएंगे साथ में लड़ेंगे इतना सब बोलने के बाद पुयादब रोने लगे उनकी आखों से आशू निकलते देख जनता भी भाव खोगे इस बीज पुयादब ने कहा कि उनके कॉंग्रेस और जेडी की नेताओं से अच्छे संबन्ध है सबी का संबान करते हैं लेकिन वो अपना नामांगन वापस नहीं लेंगे दिली के मंतरी आतिशी को चुनाव आयोग ने शुक्रवार को नोटिस भेजा है इसमें उनके बीजेपी में शैमिल होने जेल जाने का सामना करने वाले दावे पर जवाब मागया है चुनाव आयोग ने उनसे सोब बार दोपर बारा वजे तक जवाब मांगा है चुनाव आयोग ने कहा कि नोटिस के हर एक पहरा का लिखित में जवाब दिया चाहे चुनाव आयोग के द्वारा आतिशी को भेजे गए नोटिस पर आतिशी ने जवाब दिया है और चुनाव आयोग पर हमला बोला और पूछा क्या ये भाजपा का सयोगी संगठन है अतिशी ने कहा कि चुनाव आयोग द्वारा उन्हें इमेल के माद्यम से नोटिस भेज़े जाने से एक घंटे पहले भाजपा द्वारा मीडिया में लिग किया गया था उन्होंने पूछा कि दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्बिंद के जिवाल की गरफतारी और चुनाव से पहले कॉंग्रेस के बैंक खाते फ्रीज किये जाने के बाद चुनाव आयोग ने नोटिस गियो नहीं जारू किया था कॉंग्रेस के गोशना पत्र जारी करने के मौके पर पूर्ब केंद्रिय मंत्री पीजे दमरम ने पीजेपी के गारंटी की तीखे आलोचना किये चिदमरम ने कहा कि मोधी की गारंटी का क्या हुआ हर साल दो करोड रोजगार देने का क्या हुआ लोगों के खाते में 15-15 लाक रुपए जमा करने का वादा कहा गया किसानों की आमदनी दोगनी करने का क्या हुआ पांच ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी का क्या हुआ चिदमनम ने कहा कि हमारी 25 गारंटी ठोस है जबकि मोधी की गारंटी होखली है राजस्तान के चुरू में हुए एक चुनाबी रैली के दोरांट दानुती मोधी ने कॉंग्रेस का बिना नाम लिये पार्टी के चुनाबी गोशना पत्तर पर तंजकसा उनने कहा कि भाजपा जो कहती है वो जरूर करती है दूसरी पार्टी की तरह है भाजपा केवल गोशना पत्तर नहीं जारी करती हम तो संकल्प पत्तर लेकर आते हैं 2019 में हमने जो संकल्प पत्तर जारी किया था उसके जातर संकल्प पूरे हो चुके हैं कॉंग्रेस पार्टी ने आज शुक्रवार को लोक्सवाचनाव 2024 के लिए अपना गोशना पत्र जारी कर दिया है जिसे न्याय पत्र नाम दिया गया है कॉंग्रेस के गोशना पत्र की बड़ी बातों के अगर बात की जाए तो इसमें किंद्र सरकार में 30 लाख नौकरियां गरीब परिवारों की महलाओं को एक लाख रुपए सालाना जाती जनगर्णा एमसपी को कानूनी दर्जा मनरेगा मजदूरी 400 रुपए जाँच एजनिस उसका गोशना पत्र पाठी के पांच नयाय χिस्सेदारी नयाय किसान नयाय, शमिक नयाय और युवा नयाय पर आधारित है कॉंग्रेस ने हिस्सेदारी नयाय के तहट जाते जनगर्णा कराने और ए रक्षिन के 50% की सीमा खत्म करने की गारंटी दी है कॉंगरेस ने अपने गोशनापत्र में चुनावी बॉंड को लेकर कहा है कि संदिग्द सौदों की जांच की जाएगी और उन लोगों को कानून के तायरे में लाया जाएगा जिन्हों ने इससे अनुचित माध्यम से अवैद लाव कमाया है इसके साथ ही गोशनापत्र में कहा गया है कि बीजेपी में शामिल होने वाले पंजीकृत मामलों के आरूपियों को कानून से बचने की अनुमत दी गई ऐसे लोगों पर लगे आरूपियों के फिर से जांच की जाएगी ताहुल गांधी ने कहा है कि यह चुनाव लोकतंत्र और समयधान को बचाने का चुनाव है एक तरफ नरेंद्र मोदी जी और एंडिया लोकतंत्र और समयधान पर आक्रमण कर रहे हैं तूसरी तरफ इंडिया गठवन्दन लोकतंत्र और समयधान की रक्षा कर रहे हैं यह जिबाल गहरी साजिश के शिकार हैं संजे सिंग ने कहा कि कुछक्र रजकर देश के बेटे अर्विंद के जिबाल के खलाप साजिश हची गई और उन्हें जेल भेजा क्या संजे सिंग ने कहा कि शराब घोटाले में बीजेपी के बढ़ एता शामिल हैं संजे सिंग ने कहा कि एक ब्यक्ते हैं मंगूता रेठी उचिनों ने तीन बयान दिये उनके बेटे रागम मंगूता ने साथ बयान दिये 16 सितंबर को जब उनसे पहली बार ईडी ने पूछा कि क्या वो अरविंद के जिबाल को जानते हैं तो उन्होंने सच पताया और कहा कि उन्होंने अरविंद के जिबाल से मुलाकात की लेकिन Charitable Trust की जमीन के मामले में उनके बेटे को गरफतार कर लिया गया और पांच महीने जेल में रखने के बाद उनके पिता ने अपना बयान बदल दिया सिंग ने कहा कि दिली अपकार नीती मामले में एक एहम करदार मंगूता रेटी की तस्वीर पियम मोदी के साथ है 16 जुलाई को ये हमारे खलाब बयान देते हैं बीजेपी की साजिश में ये शामिल हो जाता है इसके बाद 18 जुलाई को इसकी बेल हो जाती है उसका पियम से क्या रिष्टा है ये पियम मोदी की तस्वीर लगा कर वोट मांग रहा है टीडीपी ने इसे टिकेट दे दिया है टीडीपी एंडी में शामिल है संजे सिंग ने कहा कि अब एक और तारूपी शरत रेडी की बात करते हैं इसके 12 बयान लिये गए इसने भी मना किया अपने शुरुआती बयानों में 6 महीने जेल में रहा फिर जब उससे कहा गया कि बयान दो वरना जिन्दगी जेल में सट जाए कि शरत रेडी टूट गया 25 अप्रेल को के जिवाल के खलाप बयान दिया पिछले 10 बयानों को हटा दिया गया ED द्वारा जैसे ही के जिवाल के खलाप बयान दिया उनका बेल हो जाती है लोकसवर चुनाव से पहले नेताओं के दल बदलने का खेल जारी है कोई कॉई कॉण्ग्रेस चोड़ बीजेपी में जा रहा है तो कोई बीजेपी चोड़ का दामन थामदा है मगर हाल के समय में देखें तो कॉण्ग्रेस चोड़ बीजेपी में जाने वालों की संख्या थोड़ी जाद है कॉंग्रेस को एक के बाद एक जटका लग रहा है इसी बीच कॉंग्रेस पार्टी के नेता हरीश रावत ने अपनी पार्टी को निशाने पर ले लिया है उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी बहुत सुष्थ हो गई है कॉंग्रेस नेता हरीश रावत न ने सुबार्चंद्र बोस को देश का पहला पदानवनती बताया जिसके बाद लोग उन पर तंज कस रहे हैं। उनके बयान ने सोचल मीडिया प्लैटफॉर्म पर चर्चा और बहस छेट दिये। कई यूजर्स ने उनके दावे के बाद फैक्शुल ग्यान की कमी पर सवाल उठाए। एक्टर प्रकाश राज ने भी वीडियो शेयर किया और लिखा सुप्रीम जोकर पार्टी के जोकर के आपवान है। बियारस के अध्यक्ष केटी रामराव ने कहा है कि नौर्थ से भाजपा के एक नेता कह रहा है कि सुबार चंदर बोस हमारे पहले पीम थे, वहीं साउट से एक और भाजपा नेता कह रहा है कि महात्मा गान्दी हमारे पीम थे। आखिर काज इन सब लोगों ने कहा से ग्रैजूशन किया है। कॉंग्रेश नेता सुप्रेशनेत ने कहा है कि इनको हलके में ना ले। बीजेपी शुरोमनियों के लिस्ट में ये आगे जाई नहीं है। NCRD ने बार्मी क्लास की राजनितिक ग्यान या कहें पॉलिटिकल साइंस की किताब में धेरो बद्राव किये हैं। किताब से बाबरी मस्जिद, हिंदुत्त की राजनीती, दोहजार दो के गुजरा दंगों और अल्प सिंसेकों से जुड़े कुछ संदर्भ हटा दिये चैप्टर में राजनितिक लामन्दी की प्रकृति के लिए राम जनम हुमी आंदोलन और अयुद्या विद्वन्स की विरासत क्या है कर दिया गया है। जमानत देती है, हाला कि सुप्रीम कोट ने कहा है कि जमानत अवदी के दोरान शोमा कान की सेन विशेज अदालत की अनुमती के बिना महरास्ट नहीं छोनेगी। अदालत ने उन्हें अपने निवास इस्थान के बारे में जाच अधिकारी को सूचित करते रहने और उनके मोबाइल फोन के जीपिएस को 24 गंटे और अखने का आधेश दिया है। प्रफेस्टर सेन पर यूए पीए की धारा के तहट मामला दर्ज किया गया था। आरिबाइ गवर्नर शक्तिकाद दास ने कहा कि रैपो रेट 6.5 प्रतिशत ही बनी रहेगी। पाकिस्तान में टारगेटेड हत्याओं के पीछे अपना हाथ होने से भारत ने साफ तोर पर इंकार किया है। भारतिय विजश मंत्राले ने इन आरूपों को जूटा और एंटी इंडिया प्रोपगेंडा कहा है। भारतिय विजश मंत्राले की ये प्रतिकरिया गुर्बार 4 अप्रेल को बिटिस अकवार्दा गरजिन में छपीश रिपोर्ट के बाद आई है। जिसमें दावा किया गया था कि पाकिस्तान में आतंक्यों के खात्मे के लिए भारत तार्गेटिट हत्याएं करवा रहा है। अब तक के सुर्खों में इतना ही बाकी खपरों के लिए बने रहे है सत्तिहंदी.com के साथ।